हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसे स्टार्टर की रेसिपी। अगर ये स्टार्टर आपने अपने किटी पार्टी में या बर्थडे पार्टी में बना लिया तो सब मेहमान आपकी तारीफ़ करते थकेंगे नहीं। और इसके साथ ही मैंने आपको एक होममेड मेयोनीज बनाना भी सिखा रही हूँ। चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए सबसे पहले मैंने चार से पाँच बॉइल्ड आलू लिए हैं। अब हम इन बॉइल्ड आलूओं को ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर लेंगे। यहाँ पे आप चाहें तो इन आलूओं को मैश भी कर सकते हैं, पर मैंने इन आलूओं को ग्रेटर से ग्रेट करा है, जिससे हमें ये आलू का एक सा टेक्सचर मिलेगा। और लीजिए, मैंने अपने सारे आलूओं को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। अब हम इन ग्रेटेड करे हुए आलूओं में से कुछ मसाले मिलाएँगे, जिसमें मैंने सबसे पहले हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, फिर उसमें मैंने one upon four teaspoon garam masala, half teaspoon red chilli powder और सॉल्ट वन टीस्पून डाला है। इसके बाद मैंने इसमें one upon four teaspoon आमचूर पाउडर भी ऐड करा है। आमचूर पाउडर डालने के बाद मैंने one upon four teaspoon roasted जीरा पाउडर, उसके बाद मैंने ग्रीन चिली और गार्लिक का पेस्ट लिया वन टेबल स्पून और थोड़े से मैंने ग्रीन कोरिएंडर लिया है। इसके बाद अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए मैंने सारे मसाले और आलू आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया और एक डो बना लिया है। अब हम इस डो को साइड से रख देंगे। इसके बाद हम एक स्लरी बनाएँगे, जिसके लिए मैंने एक बाउल में वन अपॉइंट फोर कप मैदा, मैदे के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। पानी को हमें थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करना है, जिससे कि जो हमारा स्लरी है वो ना ज़्यादा गाढ़ा हो पाए और ना ज़्यादा घी, गीला हो जाए। इस पर मैंने थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कर रही हूँ और इसे मिक्स करती जा रही हूँ। और देखिए मैंने इसकी स्लरी बना रही है और स्लरी में कुछ हम मसाले ऐड करेंगे। मसालों में मैंने one upon four teaspoon black pepper powder और salt one upon four teaspoon डाला है। इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लीजिए हमारी स्लरी बन के तैयार है। और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी है, मैं आपको दिखा रही हूँ, आपको ऐसी ही कंसिस्टेंसी रखनी है। अब हम इस स्लरी को साइड से रख देंगे। चलिए अब हम मेयोनीज बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए मैंने एक जार लिया है। उस जार में मैंने थ्री टेबल स्पून मलाई ऐड करी है। ये बहुत ही आसान रेसिपी है मेयोनीज की और ये बहुत ही healthy भी है। मार्केट की जो मेयोनीज होती है उसमें रिफाइंड पड़ा होता है जो कि अनहेल्दी होता है। आप ये मेयोनीज घर पे बनाइए और बच्चों को खिलाइए। इसके बाद मैंने इसमें एक उबला हुआ आलू लिया जिसे मैंने हाथ से मैश कर लिया है। फिर मैंने इसमें वन टीस्पून विनेगर ऐड किया है। विनेगर ऐड करने के बाद हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें शुगर ऐड किया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए हमारी होममेड मेयोनीज बनके तैयार है। और देखिए इसकी कंसिस्टेंसी की एकदम मार्केट जैसी मेयोनीज जैसी है।
और अगर आप ये बच्चों को खिलाएँगे तो ये बहुत ही healthy भी है। चलिए, हमारी mayonnaise जब बनके तैयार होगी, इसे भी हम साइड से रख देते हैं और इसे हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। देखिए, मैं आपको अब इसकी कंसिस्टेंसी दिखा रही हूँ। लग रही है ना बिल्कुल मार्केट जैसी mayonnaise और बच्चे भी इसको बिल्कुल पहचान नहीं पाएँगे कि ये घर की, घर पे बनी हुई healthy mayonnaise है या फिर मार्केट की है। और चलिए, अब हमारी mayonnaise तैयार हो गई है। अब हम अपने क्रिस्पी पटेटो बॉल्स बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए हमने जो पटेटो का मिक्सचर बनाया था और जो स्लरी बनाई थी और जो हमने mayonnaise बना के रखी थी उसे हम रख लेंगे। और यहाँ पे मैंने थोड़े से ब्रेड क्रम्स लिए हैं और थोड़ा सा ऑयल लिया है। अब हम इस ऑयल को अपने हाथों पे अच्छे से लगा लेंगे और हमने जो पटेटो का मिक्सचर लिया था उसका हम थोड़ा सा पार्ट लेंगे। अब थोड़ा सा आलू लेने के बाद इसे हम हाथों से रोल कर लेंगे। हाथों से रोल करने के बाद इसके बीच में हम एक होल क्रिएट करेंगे। आपको इसे थोड़ा केयरफुली करना पड़ेगा। और देखिए मैं जिस तरह से इसमें होल क्रिएट कर रही हूँ, आपको वैसे ही इसमें होल क्रिएट करना है। अब इसमें होल क्रिएट करने के बाद हमने जो mayonnaise बनाई थी वो हम इसमें स्टफ़ करेंगे। मैंने यहाँ लगभग वन टेबल स्पून mayonnaise ली है स्टफ़ करने के लिए और इसके मैंने देखिए पटेटो के मिक्सचर में मैंने इसे रख लिया है। अब हम थोड़ा सा आलू का मिक्सचर और लेंगे और उसे भी हम हाथों से फ्लैट कर लेंगे। हाथों से फ्लैट करने के बाद अब हम इस मिक्सचर को अपने जो हमने बॉल बनाया था उसके ऊपर इसे कवर कर देंगे। देखिए जैसे मैं इसको कवर कर रही हूँ आपको वैसे ही करना है। और हमने इसको अच्छी तरह से इसके जो सारे एजेस थे वो सील कर लिए हैं और इसे मैंने रोल कर लिया है। देखिए एकदम पटेटो बॉम्ब हमारा तल के तैयार हो गया है। अब हम इसे जो हमने स्लरी बनाई थी उसमें हम डिप करेंगे। स्लरी में डिप करने के बाद इसे हम इसमें से निकालेंगे और हमने जो ब्रेड क्रम्स लिया है, यहाँ मैंने ब्राउन ब्रेड का ब्रेड क्रम्स लिया है, आप चाहे तो वाइट ब्रेड का भी ले सकते हैं। अब हम इसे ब्रेड क्रम्ब से अच्छी तरह से कोट कर देंगे। आपको इस चीज़ का खास ध्यान रखना है कि जो ब्रेड क्रम्स है वो अच्छी तरह से इस पटेटो बॉम्ब पे चिपक जाए। और लीजिए हमारा पटेटो बॉम्ब बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। मैंने इसी तरह से अपने सारे पटेटो बॉम्ब बना के रख लिए हैं और एक एक करके हम इसे मीडियम हॉट ऑयल में डीप फ्राई करते जाएँगे। और आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अगर ज़्यादा गर्म होगा तो हमारा जो पटेटो बम है वो फट भी सकते हैं और ब्राउन हो जाएँगे, जिससे कि वो अंदर कच्चे लगेंगे। और देखिए मैंने इसको मीडियम हॉट ऑयल पे सेका है और धीरे धीरे करके मैंने इसको फ्लिप करके दोनों तरफ से डीप फ्राई, गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई करा है। और देखिए हमारे पटेटो बम बन के तैयार हो गए हैं और इन पर देखिए कितना अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आया है और देखने में ये कितने क्रिस्पी लग रहे हैं। और लीजिए अब हम इसे ऑयल से निकालेंगे। यहाँ पे मैंने इसको टिश्यू पेपर पे निकाला है जिससे कि जिसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो टिश्यू पेपर ऑब्जर्व कर ले। और लीजिए हमारा क्रिस्पी पटेटो बॉम्ब बनकर तैयार है। इसे आप mayonnaise और टमाटो सॉस के साथ सर्व करें, इसके साथ बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे please like, share and subscribe ज़रूर करें। Thank you.